Hello everyone, welcome back to Himachal success book. आज हम डिस्कस करेंगे 13 December 2021 के करंट अफेयर्स। सबसे पहले हम Himachal Pradesh के करंट अफेयर डिस्कस करेंगे, उसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट नेशनल और इंटरनेशनल करंट अफेयर डिस्कस करेंगे। स्टार्ट करते हैं discussion. First question is, in which year tribal development department came into existence with the objective to give special focus on the social and economical upliftment of scheduled tribes? अनुसूचित जनजातियों के सामाजिक और आर्थिक उत्थान पर विशेष ध्यान देने के उद्देश्य से आदिवासी विकास विभाग किस वर्ष में अस्तित्व में आया? तो ये आया जून 1976 में। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। देखिए, जो हम पहला क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं वो दूसरे क्वेश्चन से लिंक है। तो जो हमारा ट्राइबल डेवलपमेंट डिपार्टमेंट है उसकी स्थापना की गई जून 1976 में, और इसका जो मेन ऑब्जेक्टिव है, जो भी हमारे शेड्यूल्ड ट्राइब्स हैं, एसटी कैटेगरी के जितने भी लोग हैं Himachal Pradesh में, उनकी सोशल और इकोनॉमिकल अपलिफ्टमेंट की जाए। इसके लिए 5 इंटीग्रेटेड ट्राइबल डेवलपमेंट प्रोजेक्ट भी लॉन्च किए गए हैं। पहला जो है वो है किन्नौर के रिकांगपिओ में, दूसरा है लाहौल के केलांग में, तीसरा है स्पीति के काजा में, चौथा है पांगी के किल्लार में, और जो पांचवा है वो है भरमौर में, और इसका जो हेडक्वार्टर है वो शिमला में रखा गया है। इसके अलावा वर्ष 1981 में जो शेड्यूल्ड कास्ट है यानी कि एससी डिपार्टमेंट के जितने भी लोग हैं उनकी अपलिफ्टमेंट के लिए एक स्पेशल कंपोनेंट प्लान बनाया गया और ये कार्य भी दिया गया जो Himachal Pradesh का ट्राइबल डेवलपमेंट डिपार्टमेंट है उसे ही कार्य दिया गया। और ये जो Himachal Pradesh का ट्राइबल डेवलपमेंट डिपार्टमेंट है इसका नाम वर्ष 1981 में चेंज करके रख दिया गया scheduled caste and scheduled tribes development department. लेकिन मई 2002 में जो शेड्यूल्ड कास्ट का जितना भी विकास का कार्य है वो दे दिया गया social justice and empowerment department को, और उसके बाद जो ये डिपार्टमेंट बनाया गया था scheduled caste and scheduled tribe development department, उसका नाम फिर से चेंज कर दिया गया और फिर से रखा गया scheduled tribes department tribal development department. Next is, recently which meeting of Himachal Pradesh Gaddi Kalyan board was presided by chief minister Jairam Thakur at Dharamshala. हाल ही में मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने धर्मशाला में Himachal Pradesh गद्दी कल्याण बोर्ड की किस बैठक की अध्यक्षता की, किसकी की? तो, तो ये थी अठारहवीं, एटीन्थ मीटिंग थी, तो इसकी अध्यक्षता की मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने। तो Himachal Pradesh गद्दी कल्याण बोर्ड इनकी 18वीं मीटिंग थी, ये धर्मशाला में थी। देखिए धर्मशाला में क्यों आयोजित हो रही हैं सारी सारी मीटिंग्स, क्योंकि जो Himachal Pradesh की विधानसभा का विंटर सेशन है वो धर्मशाला में आयोजित किया गया है तपोवन में। तो वहाँ पर थी Himachal Pradesh गद्दी कल्याण बोर्ड की एटीन्थ मीटिंग और इसकी अध्यक्षता की गई मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर द्वारा। तो जो हमारा गद्दी बोर्ड है, गद्दी के लोग हैं Himachal Pradesh में, गद्दी जनजाति के लोग हैं, उनकी डेवलपमेंट किस तरह से की जा सके इसके लिए डिस्कशन भी की गई और कुछ की पॉइंट भी बताए गए। जैसे कि Himachal Pradesh में जो गद्दी कम्युनिटी है वर्ष 2003 में इन्हें स्पेशल स्टेटस ट्राइबल स्टेटस दिया गया था और उस समय जो हमारे भारत के प्रधानमंत्री थे अटल बिहारी वाजपेयी जी थे।
देखिए, वर्ष उन्नीस सौ छियासठ से पहले पहले कुछ गद्दी कम्युनिटी के लोग हिमाचल प्रदेश में जो पहले से थे उन्हें ट्राइबल स्टेटस दिया जा चुका था, लेकिन जो पंजाब वाले एरिया में रहते थे और हिमाचल में उनका मर्ज किया गया था उन्हें ट्राइबल स्टेटस नहीं दिया गया था। तो ये दिया गया सभी को मिला के 2003 में। इसके अलावा पिछले तीन वर्षों में हिमाचल प्रदेश को ट्राइबल अफेयर मिनिस्ट्री द्वारा छियालीस करोड़ रुपए दिए गए हैं ताकि जो हमारे हिमाचल प्रदेश में शेड्यूल ट्राइब के गद्दी डिपार्टमेंट के लोग हैं, गद्दी समुदाय के लोग हैं, उनकी अपलिफ्टमेंट की जा सके। Who is the chairman of Himachal Pradesh State Wool Federation H P Wool Fed? Himachal Pradesh State Wool Federation के अध्यक्ष कौन है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए त्रिलोक कपूर। तो जो हमारा हिमाचल प्रदेश का एचपी स्टेट वूल फेडरेशन है, इसकी फुल फॉर्म है HP State Wool Procurement and Marketing Federation Limited. इसे शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं वूल फेड। सात नवंबर उन्नीस सौ अट्ठासी को इसकी स्थापना की गई थी और इसके चेयरमैन हैं त्रिलोक कपूर। देखिए, हिमाचल प्रदेश में वूल से रिलेटेड जितने भी कार्य होते हैं, शीप वूल, याक वूल, जितने भी इसके कार्य होते हैं वो सारे सारे किए जाते हैं इस डिपार्टमेंट के द्वारा। तो काफ़ी पुराना डिपार्टमेंट है। सात नवंबर उन्नीस सौ अट्ठासी को इसकी स्थापना की गई थी और इसके जो चेयरमैन है वो हैं Trilok Kapoor. In which year the state government has provided the tribal status to the Gujjar community? राज्य सरकार ने किस वर्ष में गुज्जर समुदाय को जनजातीय का दर्जा प्रदान किया है? तो कब किया था ये? ये किया था वर्ष 2003 में। तो जो गुज्जर कल्याण बोर्ड है उनकी भी इक्कीसवीं मीटिंग थी और ये भी इसकी अध्यक्षता भी की गई मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर द्वारा और ये कहाँ की गई ऑर्गेनाइज? ये धर्मशाला में ही की गई। तो वर्ष 2003 में गुज्जर कम्युनिटी को ट्राइबल स्टेटस दिया गया था हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा। Next is Himachal Pradesh government has got in principle approval of how many crores for Asian Development Bank infrastructure development project specially for the tourism sector. Himachal सरकार को विशेष रूप से पर्यटन क्षेत्र के लिए एशियाई विकास बैंक बुनियादी ढांचा विकास परियोजना के लिए कितने करोड़ की सैद्धांतिक मंजूरी मिली है? देखिए, ये जो सैद्धांतिक मंजूरी है ये पहले दी जा चुकी है, यानी कि छः दिसंबर को दी जा चुकी है और उस सेशन में हमने डिस्कस किया था। लेकिन मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने विधानसभा में जो सेशन चला हुआ है, हमारा विधानसभा का सत्र चला हुआ है, शीतकालीन सत्र, उसमें इसके बारे में बताया विधानसभा को, तो इसलिए इंपॉर्टेंट है ये। तो कितने करोड़ की सैद्धांतिक मंजूरी मिली है? ये मिली है दो हज़ार पचानवे करोड़ की। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है। अगर हम इसमें डेप्थ में डिस्कशन करें तो हिमाचल प्रदेश को एशियन विकास बैंक यानी कि जो एशियन डेवलपमेंट बैंक है उसकी दो हज़ार पचानवे करोड़ रुपए की अधोसंरचना विकास परियोजना यानी कि इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट प्रोजेक्ट की मंजूरी मिली है। और इसमें जो एशियन डेवलपमेंट बैंक है वो भारत सरकार को पैसा देगा और भारत सरकार हिमाचल प्रदेश को पैसा देगा। इसमें भारत सरकार पर नब्बे प्रतिशत ऋण वहन करेगी। इसके अलावा जो दस प्रतिशत जो है वो राज्य सरकार वहन करेगी। इसमें हिमाचल प्रदेश में टूरिज्म सेक्टर पे फोकस रखा गया है। इसमें नए पर्यटन स्थलों का विकसित को विकसित किया जाएगा और जो मौजूदा पर्यटन स्थल हैं उनका रखरखाव, उनका सुधारीकरण किया जाएगा और उनका संरक्षण भी किया जाएगा। इसके अलावा हिमाचल प्रदेश में इको टूरिज्म को भी बढ़ावा दिया जाएगा और हिमाचल प्रदेश में कुछ ऐसे पर्यटन स्थल हैं जो कि अनछुए हैं, उनको भी विकसित किया जाएगा। तो पहले वित्त भाग में यानी कि जो पहली फाइनेंशियल असिस्टेंस होगी उसमें नौ सौ करोड़ रुपए दिए जाएंगे हिमाचल प्रदेश को, दूसरे में ग्यारह सौ करोड़ रुपए दिए जाएंगे।
बात करें एशियन डेवलपमेंट बैंक की, उन्नीस दिसंबर उन्नीस सौ छियासठ को इसकी स्थापना की गई थी। हेडक्वार्टर है इसके फिलीपाइंस के मनीला में और इसके प्रेसिडेंट है Masatsugu Asakawa. Who is the chairman of the Vivekananda Medical and Research Trust? Vivekananda Medical and Research Trust के अध्यक्ष कौन है? तो कौन है? ये है शांता कुमार। Himachal Pradesh के पूर्व मुख्यमंत्री Shanta Kumar Vivekananda Medical and Research Trust के अध्यक्ष हैं। देखिए न्यूज़ में क्यों है, तो Vivekananda Medical and Research Trust इनके द्वारा एक हॉस्पिटल है जो पालमपुर में चलाया जाता है, तो वहाँ पर कार्डियक कैथ लैब ये ऑपरेशनल की जा चुकी है। देखिए Himachal Pradesh में इस तरह की फैसिलिटी बहुत कम है, तो अब यहाँ पर फैसिलिटी प्रोवाइड की जा रही है और Himachal Pradesh के लोगों को काफ़ी राहत मिलेगी। इससे पहले Himachal Pradesh के लोगों को पीजीआई चंडीगढ़ जाना पड़ता था, तो कार्डियक कैथ लैब अभी ऑपरेशन कर दी गई है पालमपुर में। बात करें शांता कुमार जी की, बाईस सितंबर उन्नीस सौ चौंतीस को कांगड़ा में इनका जन्म हुआ था और ये Himachal Pradesh के तीसरे मुख्यमंत्री थे। इनकी पार्टी है भारतीय जनता पार्टी। पहली बार ये सुलह विधानसभा क्षेत्र से बाईस जून उन्नीस सौ सत्तर को Himachal Pradesh के मुख्यमंत्री बने चौदह फरवरी उन्नीस सौ अस्सी तक, और उस समय इनकी पार्टी थी जनता पार्टी। उसके बाद ये पालमपुर विधानसभा क्षेत्र से पाँच मार्च उन्नीस सौ नब्बे को Himachal Pradesh के मुख्यमंत्री बने पंद्रह दिसंबर उन्नीस सौ बानवे तक। इसके अलावा ये कांगड़ा क्षेत्र से लोकसभा के लिए भी सिलेक्ट हुए नाइन्थ लोकसभा के लिए वर्ष उन्नीस सौ उनानवे में। उसके बाद उन्नीस सौ अट्ठानवे, उन्नीस सौ निन्यानवे, दो हज़ार चौदह में भी ये लोकसभा के लिए इलेक्ट हुए थे। और वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे से लेकर दो हज़ार दो तक ये हमारे केंद्रीय कंज्यूमर अफेयर और पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन मंत्री भी रहे और दो हज़ार दो से दो हज़ार चार तक ये हमारे केंद्रीय रूरल डेवलपमेंट मिनिस्टर भी रहे। इसके अलावा इनके द्वारा कुछ फेमस बुक्स लिखी गई हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा एग्जाम में पूछी जाती है हिमाचल पर लाल छाया। तो इन बुक्स को ध्यान रखिएगा, इन सभी बुक्स को एक बार रीड आउट कर लीजिएगा। इसमें इंपॉर्टेंट है हिमालय पर लाल छाया, विश्व विजेता विवेकानंद, राजनीति की शतरंज और पैट्रियट मॉन्क स्वामी विवेकानंद। ये बुक इंपॉर्टेंट है, सभी बुक को रीड कर लीजिएगा, सभी इंपॉर्टेंट है। In which district of Himachal Pradesh Majhan village is situated? Majhan गांव Himachal Pradesh के किस जिले में स्थित है? तो किस जिले में स्थित है? ये कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। तो कुछ दिन पहले ही मझान गांव में, जो कि कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में स्थित है, वहाँ पर भयंकर आग लगी थी और वहाँ पर काफ़ी लोगों को और काफ़ी घर भी जल गए और काफ़ी नुकसान भी वहाँ पर हुआ। डिस्कस करते हैं नेशनल और international current affairs. First question is, which wetland in Uttar Pradesh has been recognised as the Ramsar site? Uttar Pradesh में किस आर्द्र भूमि को रामसर साइट के रूप में मान्यता दी गई है? तो किसे दी गई है? ये दी गई है हैदरपुर वेटलैंड को। तो उत्तर प्रदेश में एक उत्तर प्रदेश में एक वेटलैंड है जिसका नाम है हैदरपुर वेटलैंड, तो उसे अब रामसर साइट में रखा गया है। देखिए रामसर एक ईरान में जगह है और वहाँ पर वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर में जितने भी वेटलैंड होते हैं वर्ल्ड में, उनको प्रोटेक्ट करने के लिए एक कन्वेंशन बनाई गई जिसका नाम रखा गया रामसर कन्वेंशन। वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर में ये बनाई गई थी। तो देखा जाता है कि कौन कौन से वेटलैंड है जिन्हें कि कंजर्व करना चाहिए, तो उन्हें रामसर साइट में रखा जाता है। तो उत्तर प्रदेश का हैदरपुर वेटलैंड है, उसे अब रामसर साइट में रखा गया है। टोटल उत्तर प्रदेश में अब नौ रामसर साइट ऐसी हो गई हैं जिन्हें कि रामसर कन्वेंशन में रखा गया है। इसके अलावा जो ये हैदरपुर वेटलैंड है, इसे नमामि गंगे प्रोजेक्ट के अंतर्गत मॉडल वेटलैंड के रूप में भी रखा गया है, क्योंकि ये गंगा नदी के किनारे स्थित है। और पूरे भारत में टोटल 47 वेटलैंड ऐसे हो गए हैं जो कि रामसर साइट बना दी गई हैं। ये पूरी की पूरी लिस्ट है हमारी सभी स्टेट वाइज, जिसमें कि एक आंध्र प्रदेश में है, एक आसाम में, एक बिहार में, तीन गुजरात में, दो हरियाणा में, तीन Himachal Pradesh में। अच्छा, Himachal Pradesh में कौन कौन से हैं कमेंट बॉक्स में लिख के दीजिएगा कि Himachal Pradesh में कौन कौन से वेटलैंड है जो कि जिन्हें कि रामसर साइट में रखा गया है। चार जम्मू कश्मीर में, तीन केरला में, एक लद्दाख में, एक मध्य प्रदेश में, दो महाराष्ट्र, एक मणिपुर, दो उड़ीसा, छः पंजाब, दो राजस्थान, एक तमिलनाडु, एक त्रिपुरा, नौ उत्तर प्रदेश, एक उत्तराखंड और दो वेस्ट बंगाल। सबसे ज़्यादा जो वेटलैंड हैं जो कि रामसर साइट में रखे गए हैं वो है उत्तर प्रदेश में, टोटल नौ हैं। ये आंसर दीजिएगा कमेंट बॉक्स में कि Himachal Pradesh में कितने वेटलैंड हैं जिन्हें कि रामसर साइट में रखा गया है। बात करें उत्तर प्रदेश की, कैपिटल है लखनऊ, गवर्नर है आनंदीबेन पटेल और मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ। और यहाँ पर एक नेशनल पार्क है जो है जो कि है Dudhwa national park. Which state है topped in the ninth edition of India Skill Report 2022 in the list of states with the highest pool of employment talent? Bharat Kaushal report 2022 के नौवें संस्करण में रोजगार योग्य के प्रतिभा के उच्चतम सर्वेक्षण वाले राज्यों की सूची में कौन सा राज्य शीर्ष पर है? तो कौन सा राज्य है? ये है Maharashtra. Option A correct answer है। देखिए, हाल ही में इंडिया स्किल रिपोर्ट 2022 का नाइन्थ एडिशन रिलीज किया गया। किसने रिलीज किया? ये किया वी वॉक्स ने। तो इसमें जो एम्प्लॉयमेंट टैलेंट है, यानी कि जिन्हें कि रोजगार भी दिया गया है और उनके अंदर योग्यता भी है, तो उसकी लिस्ट में महाराष्ट्र सबसे नंबर वन पर है और दूसरे नंबर पर है उत्तर प्रदेश, तीसरे पर है केरला। इसके अलावा जो ये इंडिया स्किल रिपोर्ट 2022 है, इसकी थीम रखी गई थी rebuilding and re engineering the future of work. देखिए, जो इंडिया स्किल रिपोर्ट है इसके अंतर्गत जो हमारा फ्यूचर वर्क है, किस तरह से भविष्य में कार्य होगा, कौन-कौन से कार्य हो सकते हैं, और education and skill to match, यानी कि जो हमें शिक्षा दी जाती है और जो हमारे पास स्किल्स हैं, जो हमारे पास कौशल हैं और जो हमारा टैलेंट है और जो हमारी योग्यता है, वो जिस तरह से डिमांड है आजकल के कार्य की, उस तरह से डिमांड को फुलफिल भी कर पाता है या नहीं कर पाता। जैसे कि मान लीजिए किसी को एजुकेशन कुछ दी गई है, लेकिन कि लेकिन जो उसके उसके जो कौशल हैं, उसके जो स्किल हैं कुछ और ही हैं, उसके अंदर टैलेंट कुछ और ही है। तो ये देखना पड़ता है कि जो डिमांड है आजकल उसको मैच कर पा रहा है या नहीं, जो डिमांड और सप्लाई है उसको मैच कर पा रहा है या नहीं। तो इस चीज़ का सारा का सारा सर्वेक्षण किया गया है इंडिया स्किल रिपोर्ट में। इसके अलावा state with maximum higher activity, जहाँ पर ज़्यादा भर्तियाँ की जाती हैं वो है महाराष्ट्र, कर्नाटका और तमिलनाडु। महाराष्ट्र इसमें नंबर वन है। इसके अलावा सबसे ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट एम्प्लॉयबल रिसोर्सेज हैं, जहाँ पर कि सबसे ज़्यादा एम्प्लॉयबिलिटी दी जाती है वो जाती है पुणे में, जो कि महाराष्ट्र में स्थित है। और एम्प्लॉयबिलिटी में सबसे नंबर वन पर है महाराष्ट्र। 66.1% जो है एम्प्लॉयबिलिटी रेट है महाराष्ट्र में। Next is which organization released two reports titled Reports on the Current Status on the Country Level and District Level Emergency and Injury Care in India. देखिए, दो रिपोर्ट्स रिलीज़ की गई हैं। पहली रिपोर्ट जो है वो हमारे भारत लेवल पर, कंट्री लेवल पर ये बताता है कि जो इमरजेंसी और इंजरी केयर है इंडिया में किस तरह से उसे डील किया जाता है। दूसरी रिपोर्ट में बताया गया है कि जो इमरजेंसी और इंजरी केयर है भारत में, उसे डिस्ट्रिक्ट लेवल पर किस तरह से डील किया जाता है। तो दोनों रिपोर्टें किसके द्वारा रिलीज़ की गई हैं? तो ये रिलीज़ की गई हैं नीति आयोग के द्वारा। तो इतना ही ध्यान रखिएगा कि दो रिपोर्ट्स कौन कौन सी हैं ये और इसे रिलीज़ किसने किया है। बात करें नीति आयोग की, फुल फॉर्म है national institutions of transforming India. इसके चेयरपर्सन हैं भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, वाइस चेयरपर्सन है राजीव कुमार और सीईओ हैं अमिताभ कांत। एक जनवरी 2015 को नीति आयोग की स्थापना की गई थी। इससे पहले होता था प्लानिंग कमीशन। इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। Which company has launched the Atmanirbhar Hastashilpkar scheme to grass root artisans of the north eastern region? किस कंपनी ने उत्तर पूर्वी क्षेत्र के जमीनी स्तर के कारीगरों के लिए आत्मनिर्भर हस्तशिल्पकार योजना शुरू की है? किसने शुरू की है? ये की है North Eastern Development Finance Corporation Limited ने। तो इतना ही ध्यान रखिएगा, जो आत्मनिर्भर हस्तशिल्प का स्कीम है इसे लॉन्च किया गया है North Eastern Development Finance Corporation Limited द्वारा। और ये जो North Eastern Development Finance Corporation Limited है, इसका हेडक्वार्टर है असम के गुवाहाटी में और इसके जो सीएमडी हैं वो है PVSLN Murthy. Life Insurance Corporation of India has got RBI approval to increase its stakes in which bank to 9.99%. भारतीय जीवन बीमा निगम को किस बैंक में अपनी हिस्सेदारी बढ़ाकर नौ दशमलव नौ नौ प्रतिशत करने के लिए आरबीआई से मंजूरी मिल गई है? तो किस बैंक में ये अपना स्टेक बढ़ा सकते हैं ये? इसका करेक्ट आंसर है option B, IndusInd bank. तो एलआईसी को यानी कि लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन को अब अप्रूवल मिल गया है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से कि इंडस इंड बैंक में ये अपना जो स्टेक है उसे इंक्रीज करके 9.99% कर सकती है और ये कर सकती है सिर्फ एक वर्ष के लिए। तो 8 दिसंबर 2022 तक अपना ये स्टेक 9.99% कर सकती है। तो अभी तक जो एलआईसी का जो स्टेक था वो इंडस इंड बैंक में वो था 4.95%। तो अब कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा 9.99%। बात करें इंडस इंड बैंक की, वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में इसकी स्थापना की गई थी। हेडक्वार्टर है इसका मुंबई में और इसके एमडी एंड सीईओ हैं सुमंत कठपालिया। इसके अलावा बात करें एलआईसी की, लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन की, 1 सितंबर उन्नीस सौ छप्पन को इसकी स्थापना की गई थी। चेयरमैन है एम आर कुमार और हेडक्वार्टर है मुंबई में। In which state the Sammati project is started to address the language issue faced by tribal students in the elementary classes? प्राथमिक कक्षाओं में जनजातीय छात्रों द्वारा सामना की जाने वाली भाषा के मुद्दों को संबोधित करने के लिए किस राज्य में समहति परियोजना शुरू की गई है? देखिए, एक राज्य है हमारे भारत का जिनमें कि कुछ ऐसे बच्चे होते हैं प्राथमिक कक्षाओं में जो कि ट्राइबल स्टूडेंट होते हैं और उनके द्वारा भाषा के मुद्दे होते हैं, मतलब उनको भाषा में काफ़ी प्रॉब्लम होती है, तो उनको संबोधित करने के लिए समहति प्रोजेक्ट चलाया गया है। तो किसके द्वारा चलाया गया? ये चलाया गया ओडिशा के द्वारा। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। बात करें ओडिशा की, तो इसके चीफ मिनिस्टर है नवीन पटनायक, कैपिटल है भुवनेश्वर, गवर्नर है गणेशी लाल। और यहाँ पर दो नेशनल पार्क हैं, एक है भीतरकनिका नेशनल पार्क, दूसरा है सिमलीपाल नेशनल पार्क।
ये थी हमारी डिस्कशन। और अगर आपको इस सेशन की PDF चाहिए तो आप टेलीग्राम चैनल से ले सकते हैं। टेलीग्राम पर सर्च कीजिए HIMACHAL SUCCESS BOOK और वहाँ से आप इस सेशन की PDF प्राप्त कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट डिस्कशन में। Thanks for watching video. Do like, share and subscribe my channel.